चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक न्यूज सबसे पहले पाईए संघर्स में भूचपुरी महलाओं का काफी बड़ा योगदान देखा जा रहा है कुल मिला के कहा जाए तो भूचपुरी आदर्सकों को संघर्स मोवी काफी जादा पसंद आ रही है सभी तो पूरे भारत में इस फिल्म को सभी सिनिमा घरों में दूसरा सप्ता सांदार प्रवेश कर लिया है ऐसे में सभी भूचपुरी आदर्सक यह जानना चाहते हैं कि संघर्स ने पहले बीकेंड में कितना कमाई किया होगा हलाकि आपको बता दे कि अभी तक प्रोडूसर या फिर डिस्टिबूटर की तीम की तरब से अभी तक कोई भी अफिसेल एनॉस्मेंट नहीं किया गया है लेकिन मीडिया रिपोर्ट से या खबर आई है कि संघर्स ने पहले बीकेंड यानि की पहला सप्ता करीब करीब पूरे भारत से करीब तीन करूर से जादा कर वेपसाई किया है अकेले आनन मंदिर थियेटर में ही पहले बीक का कलेक्शन तीख स्लाक से उपर का रहा है जो कि एक बहुत ही बड़ा रिकार्ड है अब ऐसे में देखना है कि क्या वाके में ही खिसाडी लाली आदब की फिल्म तीन कडुर के उपर पार किया होगा हलाकि आपको बता दे कि प्रोडूसर की तरप से अभी तक कोई भी अफिसेली एनांस्मेट नहीं किया गया है कि फिल्म का कलेक्शन क्या रहा है अगर आप लोगों ने अभी तक संघर्ष मूवी नहीं देखा है तो आप अपने नजदी की थीएटर में जाकर जरूर देखे और अपने प्रतिकिरिया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको खिसाडी लालियादव और काजल रादवानी अपनी संघर्ष अभी आप लोगो कैसी लगी